नेहा पेंट से महराष्टाची मूलगी जिसे कहते हैं उनका जन 29 नॉवंबर 1984 को हुआ है जी हाँ आजकल एक हिंदी सीरियल बहुत ही पॉपिलर हुई है में आएक कमिन मैडम जिसमें संजना का रोल निभा रही है नेहा पेंट से बहुत ही खुपसूरत दिखने वाली ये महराष्टी मूलगी बहुत ही प्यारी लगती है बहुत ही होट लगती है बहुत ही सेक्सी लगती है और बहुत ही ब्यूटिफुल लगती है ऐसी ये नेहा पेंट से जिन्सका स्कूल माराश्ट्र में यहने मुंबई में हुआ है पड़ाई और वो जब दस साल की थी तब उन्होंने पहली सीरियल की जिसका नाम था हसरते एस चाइल आर्टिस्ट वो इंडस्ट्री में आई है कैप्टन हाउस पड़ोसं खुशी ऐसी सीर्स उसके बाद उन्होंने की प्यार कोई खेल नहीं ये हिंदी फिल्म उनकी डेब्यू फिल्म रही है और निहा जी की ये फिल्म सूपर डूपर हिट रही है उसके बाद उनका करिश्मा हिंदी इंडस्ट्री में चलना शुरू हुआ उन्होंने फिल्म की डाग दफायर तुम से अच्छा कौन है और उसके बाद देवदास और दो हजार पाच में उन्होंने साउथ इंडस्री में अपना मोर्चा तै किया साउथ इंडस्री की मेड इन यूएस से मायल इंडस्री में पाला मोराथ कर आक्रिस प्रिश्मा के बाद वो साउथ इंडस्री में बहूत ही इंडस्री में अफेमस हुई बहुत ही उनके काम biz पहराना हुई और फिर उन्होंने 2011 में मराथी इंडस्ट्री में अपना पदारपन किया वो फिर्म थी सचीन प्यलगाओ करक जी की शर्याद आप शर्याद वैसे खास चली नहीं और इस वज़े से मराथी में उनकी हवा थोड़ी कम ही हुई लेकिन उसके बाद उन्होंने जी चैनल पर भाग्य लक्षमी सीरियल की जो बहुत अच्छी पॉपिलर हुई और एका पेक्षा एक यह डांस सिंकल प्रोग्राम रहा उसमें उन्होंने बहुत अच्छे अपना नृत्या विश्कार दिखाया और फिर दिल तो बच्चा है हिं अच्छे पुरस्कार विजेता राजिंद्र तिलग्जी उन्होंने डिरेट किया एक फिल्म और एणीडे उसमें भी उन्होंने काम किया वैसे कॉमेडी सीरियल से उन्हें बहुत सारी की लेकिन उनको अगनी दिव्या सिरियर के लिए स्टेट एवार्ड मिला और अब वैस जैसे ही उनका काम करने का जो मौका शुरू हुआ उन्होंने मराटी इंडस्री में एक प्यारी फिल्म की थी जिसके डिरेक्टर रहे हैं दीपक कदम और उस फिल्म का नाम था नगर सेवक जिहां दोस्तों नगर सेवक में उन्होंने बहुत प्यारा डांस किया है बहुत प मेहनत लेती है हमने ऐसे सुनाए कि एक फिल्म के लिए उन्हें दस किलो वजन कम करना था उन्होंने उतने मेहनत कर अपना वजन घटाया और वो अब पोल्ड डांस की भी प्रैक्टिस कर रही है हाला कि एक एक्ट्रिस को यह सब करना चाहिए अपने आपको इस कॉम्पटिश में रखने के लिए यह सब करना बहुत जरूरी होता है निया जी बहुत टैलेंटेड है बहुत अच्छी डांसर है और बहुत अच्छी एक्ट्रस है निया पेंट्से जी को हम बहुत-बहुत शुबकामनाय देते हैं उनके आगे आने वाद चलने वाले करियर के लिए बहुत धन्या देते हैं